हेलो दोस्तों, मैं हूं शिवम, स्वागत है आपका study boost में। आज का टॉपिक है भिन्न, ये इसका पार्ट थ्री है दोस्तों। इससे पहले पार्ट दो तक हम देख चुके हैं, जिनके लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, वहां से जाकर आप पिछले वीडियो देख सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। पहला क्वेश्चन लिखा हुआ दोस्तों, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम कुछ बातें समझ लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई संख्या लिखी हुई है एक माइनस एक बटे तीन, इसी तरह लिखा हुआ है एक प्लस एक बटे तीन। अब देखिए दोस्तों, इसे सॉल्व करेंगे तो नीचे एक मान लेंगे, एक और तीन का एलसीएम कितना आ जाएगा तीन, यहाँ हो जाएगा तीन माइनस एक, तीन में से एक घटाएंगे दो बटे तीन, दो बटे तीन आया दोस्तों। इसी तरह देखिए यहाँ भी एक मान लेंगे, एक और तीन का एलसीएम कितना आ जाएगा तीन, तो यहाँ हो जाएगा तीन प्लस एक, तीन और एक कितना हो जाएगा चार, चार बटे तीन। तो देखिए जब हमने इसे सॉल्व किया तो दो बटे तीन आया और इसे सॉल्व किया तो चार बटे तीन आया। तो देखिए दोस्तों, आपको सिर्फ एक बात याद रखनी है, जब भी आप किसी संख्या को एक से घटा रहे हैं तो देखिए हम एक माइनस एक बटे तीन कर रहे थे दोस्तों, तो देखिए जब माइनस का चिन्ह है और एक से घटा रहे हैं तो इन दोनों के बीच का अंतर लेंगे, एक और तीन के बीच का अंतर कितना होगा दो, ऊपर वाली संख्या मिल जाएगी, नीचे वाली संख्या हमेशा फिक्स रहेगी, दो बटे तीन हो गया दोस्तों। देखिए ये दो बटे तीन आया था। इसी तरह देखिए यहाँ लिखा हुआ था एक प्लस एक बटे तीन, एक प्लस एक बटे तीन। अब देखिए एक से हम प्लस कर रहे हैं तो देखिए प्लस का चिन्ह है तो दोनों संख्याओं को जोड़ देंगे, तीन और एक कितना हो जाएगा चार, नीचे वाली संख्या हमेशा फिक्स रहेगी, चार बटे तीन आया। तो सिर्फ आप देखकर बता सकते हैं दोस्तों, अगर संख्या को हम एक से माइनस कर रहे हैं या एक से प्लस कर रहे हैं। तो देखिए मान लेते हैं कोई संख्या लिखी हुई एक माइनस सात बटे नौ। अब देखिए यहाँ माइनस का चिन्ह है तो दोनों संख्याओं का अंतर लेंगे, सात और नौ के बीच का अंतर कितना हो जाएगा दो, नीचे वाली संख्या हमेशा फिक्स रहेगी, दो बटे नौ हो जाएगा। इसी तरह यदि लिखा होता एक प्लस सात बटे नौ, तो देखिए प्लस का चिन्ह है, नीचे और ऊपर वाली संख्या को जोड़ेंगे, सात और नौ कितना हो जाएगा दोस्तों सोलह हो जाएगा, नीचे वाली संख्या हमेशा फिक्स रहेगी, सोलह बटे नौ। इसी तरह लिखा होता दोस्तों एक सही तेरह बटे उन्नीस। अब देखिए माइनस का चिन्ह है और एक से घटा रहे हैं तो दोनों के बीच का अंतर लेंगे, तेरह और उन्नीस के बीच का अंतर कितना हो जाएगा दोस्तों छः हो जाएगा, नीचे वाली संख्या हमेशा फिक्स रहेगी, छः बटे उन्नीस हो जाएगा। अगर यदि प्लस का चिन्ह होता एक प्लस तेरह बटे उन्नीस, तो देखिए प्लस का चिन्ह है, दोनों को जोड़ेंगे, उन्नीस सौ तेरह कितना हो जाएगा दोस्तों बत्तीस, नीचे वाली संख्या हमेशा फिक्स रहेगी उन्नीस, बत्तीस बटे उन्नीस। तो सिर्फ आप देखकर बता सकते हैं दोस्तों कि संख्या क्या बच रही है। जब भी आप एक से माइनस करेंगे तो आपको अंतर लेना है, यदि आप एक से प्लस कर रहे हैं तो आपको जोड़ देना है, नीचे वाली संख्या हमेशा फिक्स रहेगी। देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ था दस दर्जन सेब, पंद्रह दर्जन आम, बीस दर्जन संतरे बेचने के लिए रखे गए हैं। यदि प्रत्येक में से क्रमशः एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे चार फल बेचे गए हैं तो कुल कितने फल बाकी रह गए हैं ये हमें बताना है। तो देखिए ये क्वेश्चन rrb NTPC 2016 में पूछा गया है दोस्तों। देखिए सेब, एप्पल प्लस मैंगो प्लस ऑरेंजेस हैं, तीन फल हैं दोस्तों। अब देखिए बेचे हुए लिख लेते हैं, कितने बेचे हुए हैं, बेचे हुए फल, बेचे फल और बचे हुए फल।
तो देखिए सेब कितने बेचे गए हुए हैं दोस्तों, एक बटे दो लिखेंगे सेब एक बटे दो बेचे हुए हैं। तो बचे हुए कितने होंगे दोस्तों, एक से घटा लेंगे। तो देखिए अंतर निकालेंगे, एक और दो के बीच का अंतर कितना हो जाएगा, एक, एक बटे दो, ये बचे हुए सेब हैं दोस्तों। इसी तरह देखिए मैंगो, मैंगो कितने बेचे गए हैं, एक बटे तीन, लिखेंगे एक बटे तीन, एक से घटाएंगे तो हमें पता चल जाएगा कितने बचे हुए हैं। तो देखिए इनका अंतर निकालेंगे, एक और तीन के बीच का अंतर कितना हो जाएगा, दो, नीचे वाली संख्या फिक्स रहेगी, दो बटे तीन मैंगो बचे हुए हैं। इसी तरह देखिए ऑरेंजेस कितने बेचे गए हैं, एक बटे चार, तो एक बटे चार है, एक से घटाएंगे दोस्तों इनके बीच का अंतर निकालेंगे कितना हो जाएगा, तीन बटे चार ऑरेंजेस बचे हुए हैं। तो हमने देखा बचे हुए फल यहाँ लिखे हुए हैं और बचे हुए फल यहाँ लिखे हुए हैं। तो देखिए कितने दर्जन सेब हैं दोस्तों, दस दर्जन सेब हैं, तो लिखेंगे दस। बचे हुए कितने हैं, एक बटे दो, बचे हुए कितने होंगे, एक बटे दो, हमें बचे हुए बताना है तो दस का एक बटे दो प्लस। अब देखिए मैंगो कितने दर्जन है, पंद्रह दर्जन, लिखेंगे पंद्रह दर्जन। बचे हुए कितने हैं, एक बटे तीन, बचे हुए कितने होंगे, दो बटे तीन, तो पंद्रह का दो बटे तीन निकालेंगे क्योंकि हमें बचे हुए फल बताना है। ऑरेंजेस कितने हैं दोस्तों, बीस दर्जन, बेचे हुए कितने हैं, एक बटे चार, और बचे हुए कितने हैं, तीन बटे चार, तो बीस का तीन बटे चार निकालेंगे। इन्हें सॉल्व करेंगे दोस्तों। देखिए दो एकम दो, दो पंचे दस, यहाँ बचेगा पाँच गुणे एक, पाँच से एक का गुणा होगा, पाँच हो जाएगा प्लस। अब देखिए तीन एकम तीन, तीन पाँचे पंद्रह, यहाँ बचेगा पाँच गुणे दो, पाँच का दो से गुणा होगा, पाँच दूनी दस प्लस। अब देखिए चार एकम चार, चार पंचे बीस, यहाँ बचेगा पाँच गुणे तीन, पाँच से तीन का गुणा होगा, पाँच तिया पंद्रह। तो ये तीनों फल दोस्तों दर्जन में है, दस दर्जन, पंद्रह दर्जन और बीस दर्जन। तो देखिए सभी को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, पाँच और दस पंद्रह और पंद्रह तीस, तीस दर्जन हो जाएंगे कुल फल। कुल फल कितने हो गए दोस्तों, तीस दर्जन। एक दर्जन में कितने फल होते हैं, बारह फल होते हैं। तो तीस दर्जन में हम तीस से बारह का गुणा कर देंगे, तीस गुणित बारह करेंगे कितना आ जाएगा दोस्तों, बारह तीन छत्तीस, तीन सौ साठ फल होंगे। बचे हुए फल कितने हैं, तीन सौ साठ, डी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों। देखिए आप इसे इस तरह भी कर सकते हैं दोस्तों, जैसे कि देखिए दस दर्जन सेब थे, एक बटे दो बेचे गए तो बचेंगे कितने, एक बटे दो, तो दस का एक बटे दो निकालते दोस्तों आप कितना आ जाता, पाँच दर्जन, पाँच दर्जन आ जाता। एक दर्जन में बारह होते हैं तो पाँच दर्जन में कितने हो जाते, बारह पंचे साठ प्लस। अब देखिए आम कितने थे, पंद्रह दर्जन थे दोस्तों, एक बटे तीन बेचे गए, बचेंगे कितने, दो बटे तीन। तो पंद्रह का हम दो बटे तीन निकालते दोस्तों कितना आ जाता, तीन पाँच पंद्रह, पाँच दूनी दस दर्जन आ जाता। एक दर्जन में बारह होते हैं तो दस दर्जन में कितने हो जाते, एक सौ बीस प्लस। अब देखिए बीस दर्जन संतरे थे दोस्तों, एक बटे चार बेच दिए गए, कितने बचेंगे, तीन बटे चार, तो बीस का हम निकालते तीन बटे चार, कितना हो जाता दोस्तों, चार पंचे बीस, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दर्जन आ जाता। एक दर्जन में बारह होते हैं तो पंद्रह दर्जन में कितने हो जाते, बारह पंद्रह एक सौ अस्सी। तीनों को जोड़ते दोस्तों तो कितना आ जाता, साठ और एक सौ बीस, एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी कितना होता, तीन सौ साठ। कुल फल कितने हो जाते, तीन सौ साठ फल बचे हुए थे। तो यही इसका आंसर आया था दोस्तों, डी ऑप्शन। देखिए अगला क्वेश्चन लिखा हुआ, एक चुनाव में एक बटे चार वोट अवैध पर प्रत्याशी ए को वैध वोटों के आठ बटे पंद्रह वोट मिले हो, प्रत्याशी बी को उनचास सौ वोट मिले हो, तो कुल वोटों की संख्या कितनी होगी। ये क्वेश्चन देखिए R R B N T P C दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। तो देखिए दोस्तों कुल वोट कितने होते हैं, कुल वोट में वैध वोट भी होते हैं और अवैध वोट भी, तो कुछ वैध होंगे और कुछ अवैध होंगे, दोनों की संख्या मिलाकर कितनी कहलाएगी, कुल वोट कहलाएंगे। देखिए प्रश्न में दिया गया है एक बटे चार अवैध वोट है, अवैध वोटों की संख्या कितनी है दोस्तों, एक बटे चार है। तो आप वैध वोटों की संख्या निकाल सकते हैं। देखिए कुल वोट कितने होते हैं, एक मान लेते हैं। अब इनमें अंतर निकालेंगे, एक में से एक बटे चार घटाएंगे तो देखिए इन दोनों के बीच का अंतर लेंगे। जब हम किसी भी संख्या को एक से घटाते हैं तो एक और चार के बीच का अंतर कितना हो जाएगा, तीन। नीचे वाली वैल्यू फिक्स रहती है दोस्तों, तीन बटे चार क्या कहलाएंगे, वैध वोट कहलाएंगे। अब देखिए दोस्तों, अब एक बात समझते हैं। तो देखिए जो नीचे की वैल्यू रहती है दोस्तों वो टोटल वैल्यू कहलाती है। तो टोटल वोट कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे। ये टोटल वोट को बताएगा नीचे वाली वैल्यू चार क्या है, टोटल वोट। तो हमने लिखा चार टोटल वोट है। अब देखिए जो ऊपर वाला हिस्सा है ये बताएगा तीन हिस्सा क्या है, वैध वोट है, मतलब तीन हिस्सा वैध वोट के हैं। और देखिए इसमें देखिए अवैध वोट में एक हिस्सा क्या है, अवैध वोट का है। और नीचे वाली वैल्यू क्या है, टोटल वैल्यू, मतलब टोटल वोट कितने हैं, चार है। देखिए यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार, मतलब टोटल वोट को दर्शा रहे हैं। और ऊपर वाला हिस्सा बताता है कि उनके पास कितने हैं। तो देखिए एक हिस्सा अवैध है और यहाँ तीन हिस्सा वैध है। तो वैध वोट कितने होंगे दोस्तों, तीन हिस्से, और अवैध वोट कितने होंगे, एक हिस्से। देखिए दोनों की वैल्यू मिलाकर चार हो रही है, कुल वोट बराबर चार। देखिए नीचे वाली जो वैल्यू रहती है दोस्तों वो कुल वैल्यू को बताती है। तो देखिए कुल वोट कितने हो जाएंगे, चार, जिसमें से तीन वैध वोट होंगे और एक अवैध वोट होंगे। तो देखिए हमने निकाल लिया तीन वैध वोट हैं और एक अवैध वोट है। अब देखिए प्रश्न में कहा गया है यदि प्रत्याशी ए को वैध वोटों के आठ बटे पंद्रह वोट मिले हो और प्रत्याशी बी को उनचास सौ वोट मिले हो, तो देखिए वैध वोट कितने हैं दोस्तों, हमने देखा वैध वोट कितने हैं, तीन पार्ट, मतलब तीन पार्ट लिख ले रहे हैं। वैध वोटों की संख्या कितनी है, तीन पार्ट। अब इसमें कहा गया है ए को वैध वोटों को आठ बटे पंद्रह मिल रहे हैं, तो ए को कितने मिल रहे हैं दोस्तों, आठ बटे पंद्रह। नीचे वाली वैल्यू क्या कहलाती है, टोटल वैल्यू कहलाती है। तो ये टोटल वैल्यू कहलाएगी, जिसमें से ए का हिस्सा कितना है, आठ है। अब देखिए वैध वोट जो है दोस्तों उसमें ए और बी दोनों को मिल रहे हैं, इसकी टोटल वैल्यू कितनी है, पंद्रह है, जिसमें से ए का हिस्सा आठ है, तो बी का हिस्सा आप बता सकते हैं दोस्तों। इन दोनों के बीच का अंतर निकाल लीजिए या एक से माइनस करेंगे तो अंतर निकालते हैं, आठ और पंद्रह के बीच का अंतर कितना हो जाएगा दोस्तों, सात। नीचे वाली वैल्यू फिक्स रहती है तो सात बटे पंद्रह क्या हो जाएगा, बी का हिस्सा हो जाएगा। टोटल वैल्यू देखिए यहाँ भी पंद्रह फिक्स है, नीचे वाली वैल्यू हमेशा टोटल वैल्यू को बताती है। अब देखिए टोटल वैल्यू में देखिए ऊपर वाला हिस्सा जो है ये बी का हिस्सा है, बी का हिस्सा कितना है, सात है, और देखिए ए का हिस्सा कितना है, आठ है। दोनों को जोड़िए, आठ और सात कितना होगा, पंद्रह। नीचे वाली वैल्यू पता चल जाएगी। तो इस तरह दोस्तों हम टोटल वैल्यू जो नीचे लिखी रहती है वो टोटल वैल्यू कहलाती है और ऊपर वाली उनके हिस्से बताते हैं। तो देखिए ए का हिस्सा आठ है और बी का हिस्सा सात है, दोनों को जोड़ेंगे पंद्रह आ जाएगा। तो इस तरह दोस्तों हमें देखिए प्रश्न में दिया गया है बी का हिस्सा दिया गया है उनचास सौ, मतलब टोटल वैल्यू पंद्रह है और जिसमें से बी का जो हिस्सा है सात, इसकी वैल्यू हमें दी गई है उनचास सौ। तो सात पार्ट की वैल्यू हमें क्या दी गई है दोस्तों, उनचास सौ। हमें क्या निकालना है, नीचे वाली वैल्यू मतलब टोटल वैल्यू निकालनी है। तो सात पार्ट की वैल्यू हमें पता है उनचास सौ। सबसे पहले हम एक पार्ट की वैल्यू निकाल लेते हैं, फिर उसके बाद हम पंद्रह पार्ट की वैल्यू निकाल लेंगे। तो देखिए एक पार्ट की वैल्यू क्या हो जाएगी, सात एकम सात, सात सतैया उनचास। तो एक पार्ट की वैल्यू हमें क्या पता चली दोस्तों, सात सौ। हमें निकालनी है पंद्रह पार्ट की वैल्यू, तो पंद्रह पार्ट की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो देखिए एक पार्ट की वैल्यू सात सौ है, ये देखिए इसका पंद्रह गुना है दोस्तों, तो इसका भी पंद्रह गुना निकालेंगे। तो पंद्रह का सात सौ गुणा करेंगे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, दो सौ उन्नीस में ऐड कर देंगे। तो पंद्रह पार्ट की वैल्यू कितनी आई दोस्तों, दस हज़ार पाँच सौ। ये क्या आ गए, कुल वैध वोट आ गए दोस्तों।
वैध वोट कितने हैं? दस हज़ार पाँच सौ। देखिए वैध वोट की वैल्यू कितनी है? तीन पार्ट, और यहाँ वैल्यू आई कितनी? दस हज़ार पाँच सौ। तो तीन पार्ट को हम बराबर कर देंगे दस हज़ार पाँच सौ के। देखिए तीन पार्ट को हम बराबर कर देंगे दस हज़ार पाँच सौ के दोस्तों। अब देखिए हमें बताना है कुल वोट, मतलब कुल वोट कितने हैं? चार पार्ट। तो देखिए तीन पार्ट की वैल्यू हमें पता है दस हज़ार पाँच सौ, तो हमें चार पार्ट की वैल्यू बतानी है। सबसे पहले एक पार्ट की वैल्यू निकाल लेते हैं, तीन एकम तीन, तीन तिरका नौ, तीन पाँच पंद्रह। तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों? पैंतीस सौ आ जाएगी। हमें बताना है चार पार्ट की वैल्यू, मतलब कुल वोट बताने हैं। तो देखिए चार पार्ट कितने होंगे? देखिए ये इसका चार गुना है दोस्तों, तो इसका भी हम चार गुना निकालेंगे। तो पैंतीस का चार से गुणा करेंगे कितना आएगा? एक सौ चालीस, और दो शून्य इसमें ऐड कर देंगे। तो चार पार्ट की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों? चौदह हज़ार। ये आ जाएंगे कुल वोट। चार पार्ट क्या है दोस्तों? कुल वोट। कुल वोट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चौदह हज़ार। ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो इसे भी आपको इसी तरह सॉल्व करना है दोस्तों। देखिए इस क्वेश्चन को आप शॉर्ट में कर सकते हैं दोस्तों। आपको दिया गया है अवैध वोट कितने हैं? एक बटे चार। वैध वोट निकाल लेंगे, इनका अंतर तीन बटे चार। ये क्या कहलाएंगे? वैध वोट कहलाएंगे दोस्तों। अब देखिए ए को मिल रहे हैं आठ बटे वोट वैध वोटों के, और बी को मिल रहे हैं उनचास सौ वोट। देखिए ए को मिल रहे हैं आठ बटे पंद्रह, तो बी का हिस्सा क्या हो जाएगा दोस्तों? सात बटे पंद्रह। इसमें से देखिए बी का हिस्सा दिया गया है उनचास सौ, तो सात बराबर हो जाएगा उनचास सौ के दोस्तों। तो देखिए ये कितना गुना है? सात गुना है, तो इसका भी सात गुना निकाल लेंगे दोस्तों। पंद्रह सत्ते कितना हो जाएगा? एक सौ पाँच, मतलब दस हज़ार पाँच सौ। ये क्या कहलाएंगे? वैध वोट कहलाएंगे। कुल वोट कहलाएंगे वैध वोट। देखिए तीन पार्ट की वैल्यू, वैध वोट कितने हैं? तीन, तो तीन पार्ट बराबर हो जाएगा दस हज़ार पाँच सौ दोस्तों। अब देखिए एक पार्ट की वैल्यू निकाल लें, तीन तिरका नौ, तीन पाँच पंद्रह। एक पार्ट की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों? पैंतीस सौ। आपको बताना है चार पार्ट, मतलब कुल वोट बताने हैं, तो चार पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चौदह हज़ार। ये इसका आंसर आएगा डी ऑप्शन। देखिए अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, यदि किसी सामान के दो बटे तीन भाग का मूल्य बाईस सौ रुपये है तो उसके तीन बटे ग्यारह भाग का मूल्य क्या होगा? तो देखिए दोस्तों आपको दिया गया है दो बटे तीन भाग का मूल्य कितना है? बाईस सौ रुपये है। तो हम जानते हैं जो नीचे वाली वैल्यू रहती है दोस्तों वो टोटल वैल्यू कहलाती है, तो ये टोटल वैल्यू कहलाएगी, और जो ऊपर वाली कहलाएगी दोस्तों ये इसका हिस्सा कहलाएगा। तो आपको दिया गया है दो बटे तीन भाग की वैल्यू बाईस सौ रुपये, मतलब टोटल वैल्यू तीन है, जिसके दूसरे हिस्से की वैल्यू कितनी है? बाईस सौ रुपये। इसका मतलब दो पार्ट की वैल्यू आपको दी गई है कितनी? बाईस सौ रुपये है। आपको निकालनी है टोटल वैल्यू। तो देखिए टोटल वैल्यू कितनी है? तीन है, तो दो पार्ट की वैल्यू बाईस सौ रुपये है, तो हम एक पार्ट की वैल्यू निकाल लें। देखिए दो एकम दो, दो एकम दो, यहाँ हो जाएगा ग्यारह सौ। तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों? ग्यारह सौ रुपये। आपको बतानी है टोटल वैल्यू। तो देखिए टोटल वैल्यू कितनी है? तीन, मतलब तीन पार्ट। तो देखिए तीन पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों? एक पार्ट की वैल्यू ग्यारह सौ रुपये है, तो तीन पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो देखिए ये इसका तीन गुना है दोस्तों, तो इसका भी हम तीन गुना निकाल लेंगे। ग्यारह में तीन का गुणा करेंगे तैंतीस सौ। तो एक पार्ट, तीन पार्ट की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों? तैंतीस सौ रुपये। ये कहलाएगी टोटल वैल्यू। अगर आपसे पूछा जाता पाँच पार्ट की वैल्यू कितनी होगी, तो आपको पता है एक पार्ट की वैल्यू ग्यारह सौ रुपये है, तो पाँच पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? पाँच का गुणा कर देंगे ग्यारह सौ में, तो कितना आ जाता? पचपन सौ रुपये। तो कितने भी पार्ट की वैल्यू आपसे पूछे जाएगी दोस्तों आप बता देंगे, आपको सिर्फ एक पार्ट की वैल्यू निकालनी है। अब देखिए आपसे पूछा गया है उसके बाद तीन बटे ग्यारह भाग का मूल्य क्या होगा। तो देखिए टोटल वैल्यू आपको दी गई है तैंतीस सौ रुपये। आपको बताना है उसकी तीन बटे ग्यारह भाग की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए तीन बटे ग्यारह भाग की वैल्यू आपको बतानी है। नीचे वाली वैल्यू क्या कहलाएगी दोस्तों? टोटल वैल्यू कहलाएगी। आपको उसका तीसरा हिस्सा बताना है क्या होगा, मतलब तीन पार्ट की वैल्यू आपको बतानी है। तो देखिए टोटल वैल्यू कितनी है ग्यारह, और यहाँ टोटल वैल्यू कितनी है तैंतीस सौ। तो ग्यारह को हम बराबर कर देंगे तैंतीस सौ के, ग्यारह पार्ट बराबर हो जाएगा तैंतीस सौ के। एक पार्ट की वैल्यू निकाल लें दोस्तों, एक पार्ट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ आ जाएगा तीन सौ रुपये। एक पार्ट की वैल्यू कितनी आ गई तीन सौ रुपये। हमसे पूछा गया तीसरा हिस्सा मतलब तीन पार्ट की वैल्यू। तो देखिए तीन पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक पार्ट की वैल्यू तीन सौ रुपये, तो तीन पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसका तीन गुना मतलब तीन का गुणा कर देंगे तीन सौ में, तीन त्रिका नौ सौ, तो तीन पार्ट की वैल्यू कितनी आ जाएगी नौ सौ। यही इसका आंसर हो जाएगा। किसी सामान के दो बटे तीन भाग का मूल्य बाईस सौ रुपये था, तो उसके तीन बटे ग्यारह भाग का मूल्य क्या हो जाएगा नौ सौ रुपये। देखिए दोस्तों ये इसका कॉन्सेप्ट था। अब इसकी ट्रिक समझते हैं। तो देखिए आपको दिया गया है दो बटे तीन भाग की वैल्यू कितनी है बाईस सौ रुपये है दोस्तों। तो देखिए ये इसका कितना गुना है ग्यारह गुना है दोस्तों, तो इसका भी ग्यारह गुना निकाल लें तो ग्यारह तीन तैंतीस हो जाएगा। टोटल वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों, ये टोटल वैल्यू आ गई तैंतीस सौ रुपये। आपसे कहा गया उसके तीन बटे ग्यारह भाग का मूल्य क्या होगा। तो देखिए तैंतीस सौ टोटल वैल्यू है, तीन बटे ग्यारह बताना है आपको, नीचे वाली वैल्यू टोटल कहलाती है। तो आप ग्यारह को बराबर कर देंगे, ग्यारह पार्ट की वैल्यू तैंतीस सौ के बराबर। एक पार्ट की वैल्यू आप निकाल लेंगे, एक पार्ट की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों तीन सौ रुपये। आपसे पूछा गया है तीन पार्ट की वैल्यू मतलब तीसरा हिस्सा, तीन पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसका तीन गुना मतलब नौ सौ रुपये। ये इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगर आपसे पाँच पार्ट की वैल्यू पूछी जाती मतलब पाँच बटे ग्यारह, तो एक पार्ट की वैल्यू आपको पता है तीन सौ, तो पाँच पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाती, पाँच का गुणा कर देते तीन सौ में, तीन पाँच पंद्रह सौ आ जाता। आपसे जितने भी पार्ट की वैल्यू पूछी जाएगी आप बता देते। तो इसी तरह दोस्तों इन क्वेश्चनों को सॉल्व करना है कि क्वेश्चन लिखा हुआ किसी खंभे का दो बटे पाँच भाग कीचड़ में है, शेष का एक बटे तीन भाग जल में है एवं छः मीटर जल के ऊपर है, तो खंभे की लंबाई बताइए। कीचड़ में कितना भाग है दोस्तों, दो बटे पाँच भाग। नीचे वाली वैल्यू टोटल वैल्यू को बताता है, तो टोटल खंभे की लंबाई कितनी मान लेते हैं, पाँच पार्ट है, जिसमें से दो पार्ट कीचड़ में है। तो शेष वैल्यू आप निकाल लेंगे दोस्तों, इन दोनों के बीच का अंतर कितना होगा, दो और पाँच के बीच का अंतर तीन बटे पाँच, ये शेष वैल्यू हो जाएगी। अब कहा गया है शेष का एक बटे तीन भाग जल में है, तो देखिए शेष का एक बटे तीन भाग, शेष तीन बटे पाँच है, इसका एक बटे तीन निकालेंगे, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचेगा एक बटे पाँच भाग। एक बटे पाँच भाग दोस्तों जल में है और दो बटे पाँच भाग कीचड़ में है। तो देखिए हमें दिया गया है छः मीटर जल के ऊपर है, तो हम जल के ऊपर की वैल्यू निकाल लें दोस्तों। हमें पता है कीचड़ में और जल में, तो दोनों को टोटल करेंगे, इनके बीच का अंतर निकाल लेंगे, तो हमें पता चल जाएगा जल के ऊपर कितना भाग है, जिसकी वैल्यू हमें दी गई है छः मीटर। तो देखिए दो बटे पाँच कीचड़ की वैल्यू प्लस जल की वैल्यू कितनी है एक बटे पाँच, दोनों में देखिए पाँच है नीचे, नीचे पाँच हो जाएगा, दो और एक तीन, तीन बटे पाँच वैल्यू आ गई दोस्तों कीचड़ प्लस जल की वैल्यू। हमें जल के ऊपर की वैल्यू निकालना है, तो देखिए इनके बीच का अंतर कितना होगा, तीन और पाँच के बीच का अंतर दो, नीचे वाली वैल्यू फिक्स रहेगी। तो दो पार्ट जल के ऊपर है दोस्तों और टोटल वैल्यू कितनी है पाँच पार्ट, तो दो पार्ट की वैल्यू आपको दी गई है कितनी छः, तो आप लिखेंगे दो पार्ट बराबर छः, एक पार्ट की वैल्यू निकालेंगे दो एकम दो, दो तिया छः, एक पार्ट की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों तीन।
आपको निकालना है पाँच पार्ट की वैल्यू। खंभे की लंबाई कितनी है? पाँच पार्ट। तो पाँच पार्ट की वैल्यू हम निकालेंगे। देखिए ये इसका पाँच गुना है दोस्तों, तो इसका भी पाँच गुना हम निकाल लेंगे। तीन में पाँच का गुणा होगा, पाँच तीन पंद्रह। पाँच पार्ट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? पंद्रह। ये खंभे की लंबाई आ जाएगी। अब देखिए इसे हम शॉर्टकट में कैसे कर सकते थे दोस्तों? देखिए दो बटे पाँच भाग कीचड़ में है, शेष भाग कितना हो जाएगा दोस्तों? इन दोनों के बीच का अंतर मतलब तीन बटे पाँच। अब तीन बटे पाँच मतलब शेष का एक बटे तीन, तो देखिए तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचेगा एक बटे पाँच। एक बटे पाँच भाग जल का हो गया दोस्तों और दो बटे पाँच भाग कीचड़ का होगा। तो हमें बताना है, हमें दिया गया है दोस्तों छः मीटर जल के ऊपर का है, तो हम जल के ऊपर का निकाल लेंगे इन दोनों को जोड़कर। देखिए यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच है, तो नीचे पाँच हो जाएगा, दो और एक कितना हो जाएगा? तीन। इनके बीच का अंतर निकालेंगे कितना आ जाएगा दोस्तों? दो बटे पाँच। ये जल के ऊपर का भाग आ गया, इसकी वैल्यू आपको दी गई कितनी? छः मीटर है दोस्तों। तो देखिए दो पार्ट की वैल्यू आपको दी गई है छः, मतलब ये इसका तीन गुना है दोस्तों, तो इसका भी तीन गुना निकालेंगे तो पाँच का तीन गुना कितना होगा? पाँच तिया पंद्रह। ये इसका आंसर हो जाएगा। खंभे की लंबाई कितनी होगी? पंद्रह मीटर। ये सी ऑप्शन इसका आंसर होगा। देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ है, एक व्यक्ति अपनी आय का एक बटे तीन भोजन पर, दो बटे पाँच मकान के किराए पर तथा एक बटे पाँच कपड़ों पर खर्च करता है। यदि उसके पास अभी भी चार सौ रुपये शेष हैं तो उसकी आय क्या होगी? ये क्वेश्चन देखिए SSC CGL में आया हुआ है। सबसे पहले दोस्तों हम व्यक्ति के सभी खर्चों को जोड़ लेते हैं। तो देखिए एक बटे तीन उसने भोजन पर खर्च किए, दो बटे पाँच मकान पर तथा एक बटे पाँच कपड़ों पर खर्च किए। तो सभी खर्चों को हम जोड़ेंगे दोस्तों। देखिए यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच है, ऊपर वाली वैल्यू जोड़ लेते हैं। एक बटे तीन प्लस दो और एक तीन बटे पाँच हो जाएगा दोस्तों। तीन और पाँच का एलसीएम कितना आ जाएगा दोस्तों? पंद्रह आ जाएगा। यहाँ क्रॉस में हम गुणा कर लेंगे तो पाँच और एकम पाँच और तीन तिरका नौ, दोनों को जोड़ेंगे कितना आएगा दोस्तों? नौ और पाँच चौदह बटे पंद्रह। ये उसके टोटल खर्च आ जाएंगे दोस्तों। नीचे वाली वैल्यू क्या कहलाती है? टोटल वैल्यू कहलाती है दोस्तों। उसमें से देखिए उसने चौदह पार्ट खर्च कर दिए हैं, इसका मतलब है उसकी आय कितनी है? पंद्रह पार्ट है, जिसमें से वो चौदह पार्ट खर्च कर चुका है भोजन में, किराए पर और कपड़ों पर। तो चौदह पार्ट वह खर्च कर चुका है, शेष पार्ट कितना बचेगा दोस्तों? देखिए टोटल पंद्रह है, जिसमें से चौदह खर्च कर दिए तो शेष कितना होगा? इन दोनों के बीच का अंतर एक बटे पंद्रह, ये शेष भाग कहलाएगा। अब इसकी वैल्यू कितनी दी गई दोस्तों? चार सौ रुपये शेष बचे रहते हैं, तो शेष कितना बच रहा है? एक पार्ट, मतलब एक पार्ट की वैल्यू आपको कितनी दी गई है? चार सौ रुपये। टोटल उसकी आय कितनी है दोस्तों? पंद्रह पार्ट, तो पंद्रह पार्ट की वैल्यू हम निकाल लेंगे। देखिए एक पार्ट की वैल्यू चार सौ रुपये है, तो पंद्रह पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों? ये देखिए इसका पंद्रह गुना है, तो इसका भी हम पंद्रह गुना निकाल लेंगे दोस्तों। तो पंद्रह का हम चार सौ से गुणा करेंगे, पंद्रह चौको साठ, छः हज़ार आ जाएगा। उसकी आय कितनी होगी दोस्तों? छः हज़ार। इसी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन लिखा हुआ, एक किसान अपनी एन गायों के झुंड को अपने चारों बेटों में इस प्रकार वितरित करता है कि पहले बेटे को एक बटे दो झुंड मिलता है, दूसरे को एक बटे चार, तीसरे को एक बटे पाँच तथा चौथे को सात गायें मिलती हैं, तो इनका मान कितना होगा? ये क्वेश्चन देखिए SSC CGL में आया हुआ है। हमें बताना है गायों की संख्या क्या होगी। तो देखिए दोस्तों पहले बेटे को कितनी गाय मिल रही है? एक बटे दो। दूसरे बेटे को कितनी मिल रही है? एक बटे चार।
और तीसरे बेटे को कितनी मिल रही है दोस्तों? एक बटे पाँच। तो तीनों बेटों की हम संख्या जोड़ लेते हैं दोस्तों, उनके पास कितनी गाय है? तो देखिए दो, चार और पाँच, तीनों का एलसीएम कितना आएगा दोस्तों? बीस आ जाएगा। दो में यदि हम बीस से भाग देंगे दस बार जाएगा, दस से एक का गुणा होगा दस आ जाएगा, प्लस चार का भाग यदि हम बीस में देंगे पाँच बार जाएगा और पाँच का एक में गुणा करेंगे पाँच, प्लस पाँच का भाग बीस में देंगे चार बार, चार से एक का गुणा होगा चार। तो देखिए तीनों बेटों के पास कितनी गायें हैं ये हम जोड़ लेते हैं, दस और पाँच पंद्रह और चार उन्नीस, तो उन्नीस बटे बीस ये तीनों बेटों के पास इतनी गाय हैं। तो देखिए दोस्तों नीचे वाली वैल्यू क्या कहलाती है? टोटल वैल्यू कहलाती है। इसका मतलब कुल बीस पार्ट उनके पास गाय हैं, जिसमें से उन्नीस पार्ट तीन बेटों के पास है, पहले बेटे, दूसरे बेटे और तीसरे बेटे के पास। तो हमें दिया गया है चौथे बेटे के पास कितनी गाय हैं दोस्तों? सात गाय हैं। तो हम चौथे बेटे की वैल्यू निकाल लेते हैं। तीन बेटों के पास कितनी गाय हैं? उन्नीस बटे बीस। चौथे बेटे की वैल्यू हम निकाल लेते हैं दोस्तों, टोटल कितनी है? बीस है, जिसमें से तीन बेटों के पास उन्नीस है। चौथे के पास कितनी होगी? इनके बीच का अंतर उन्नीस और बीस के बीच का अंतर कितना है? एक, एक बटे बीस। ये चौथे बेटे के पास गाय होगी। तो देखिए चौथे बेटे के पास कितनी गाय है? एक पार्ट। एक पार्ट की वैल्यू आपको दी गई है कितनी है? सात, मतलब एक पार्ट की वैल्यू सात गाय है। तो बीस टोटल कितने पार्ट हैं दोस्तों? बीस पार्ट है, तो बीस पार्ट की वैल्यू निकाल लेंगे। देखिए ये इसका बीस गुना होगा दोस्तों, तो इसका भी बीस गुना हम निकाल लेंगे। तो सात का बीस गुना कितना हो जाएगा? एक सौ चालीस। तो बीस पार्ट की वैल्यू कितनी आएगी दोस्तों? एक सौ चालीस। इसका मतलब कुल गाय कितनी होगी? एक सौ चालीस। ये इसका आंसर हो जाएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।